Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter EveryDay. Dear friends, आज हम बात करेंगे Agra university B.Ed 2nd year का जो एग्ज़ाम होने वाला है ऑब्जेक्टिव टाइप, उसका हमने पेपर फर्स्ट और सेकंड के कुछ क्वेश्चंस मैंने प्रोवाइड करा दिए हैं। आज हम पेपर थर्ड को डिस्कस करने वाले हैं। पेपर थर्ड है आपका क्रिएटिंग एन Inclusive School, समावेशी विद्यालय का सृजन। ठीक है, ये आपका थर्ड पेपर है Agra university B.Ed 2nd year. Okay, तो इसके कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस मैंने लिखे हैं, तो इनको आज हम पढ़ेंगे और अगर आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जितना कर पाएँ। और चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। बाकी अगर आपको अच्छी लगेगी क्लास तो आप लाइक तो करेंगे ही, अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। क्वेश्चन है, समावेशी विद्यालयों में मानवीय संसाधन के रूप में प्रथम स्थान निम्न में से किसे प्राप्त है? हमारे जो भी समावेशी विद्यालय हैं उनमें अगर मानवीय संसाधन की बात करें तो उनके रूप में पहला स्थान किसको मिलता है? क्या विद्यार्थी है मानवीय संसाधन के रूप में या फिर प्रधानाध्यापक है? तो अगर हम मानवीय संसाधन की बात करते हैं समावेशी विद्यालयों में तो जो प्रथम स्थान मिलता है वह प्रधानाध्यापक को मिलता है। ठीक है, तो प्रधानाध्यापक is the right answer of this question. परीक्षण एवं मूल्यांकन किसका एक मुख्य कार्य है? तो आपको भी पता होना चाहिए कि परीक्षण और मूल्यांकन कौन करता है। माता-पिता तो करते नहीं है, परीक्षण और मूल्यांकन अध्यापक करते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चंस मैंने कलेक्ट किए हैं। समावेशी विद्यालय में शैक्षिक निर्देशन का उपयोग होता है पारिवारिक समस्याओं के समाधान के लिए, सामाजिक समायोजन के लिए, या फिर अधिगम की कठिनाइयों के निदान के लिए, या फिर इन सब के लिए। तो जो समावेशी विद्यालय हैं उनमें शैक्षिक निर्देशन का उपयोग इन सब के लिए होता है। पारिवारिक समस्याओं को समाधान के लिए भी होता है, सामाजिक समायोजन के लिए भी होता है और अधिगम की जो कठिनाइयां हैं उनको सॉल्व करने के लिए भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने, एक समावेशी ए सॉरी सॉरी सफल समावेशन के लिए आवश्यक है। हम इसको सफल समावेशन कहें या समावेशन समावेशीकरण की सफलता कहें, दोनों एक ही बात है। अगर ये क्वेश्चन आएगा तो ऐसे भी आ सकता है कि समावेशीकरण की सफलता के लिए आवश्यक है, ठीक है, या ऐसे भी आएगा सफल समावेशन के लिए आवश्यक है पृथक्करण या संवेदीकरण। My dear friends, अगर हम सफल समावेशन की बात करें, समावेशीकरण की बात करें, तो उसकी सफलता के लिए जो संवेदनशीलता है या जो संवेदीकरण है यह परम आवश्यक है।
यह संवेदनशीलता समाज, समुदाय, परिवार, विद्यालय, शिक्षक तथा अन्य जितने भी समकक्षीय लेवल होते हैं, स्तर होते हैं, उन तक होना चाहिए, ताकि विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे अपने आप को समाज के अन्य सदस्यों से अलग न समझें और समाज में अपने आप को समायोजित कर पाएं। ठीक है, क्वेश्चन हो गया। ठीक है, समावेशी में निर्देशन की प्रक्रिया होती है, बाल केंद्रित होती है, उद्देश्य केंद्रित होती है या फिर समस्या केंद्रित होती है। तो समावेशी में जो निर्देशन की प्रक्रिया है वह समस्या केंद्रित होती है। कैसी होती है? समस्या केंद्रित होती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे सामने, समावेशी पाठ्यक्रम को नहीं होना चाहिए कैसा? समावेशी पाठ्यक्रम को शिक्षक केंद्रित हो, नहीं होना चाहिए, लचीला नहीं होना चाहिए, सहयोगात्मक नहीं होना चाहिए या फिर विविध नहीं होना चाहिए। तो समावेशी जो पाठ्यक्रम है उसको शिक्षक केंद्रित नहीं होना चाहिए। परामर्श प्रक्रिया का उद्देश्य होता है आत्मज्ञान, आत्मस्वीकृति, आत्मसमायोजन या फिर ये सभी। तो परामर्श प्रक्रिया का उद्देश्य ये सभी होते हैं। आत्मज्ञान भी होता है, आत्मस्वीकृति भी होती है, आत्मसमायोजन भी होता है। अगर आप डीपली पढ़ेंगे तो साथ में याद हो जाएंगे आपको, अच्छे से पढ़िए। समावेशी कक्षा में पढ़ाने के लिए सबसे अच्छी विधि कौन सी है? देखिए बहुत गजब क्वेश्चन है। समावेशी कक्षा में पढ़ाने के लिए सबसे अच्छी विधि है वो कौन सी है? प्रदर्शन विधि, सामर्थ्य समूह विधि, व्याख्यान विधि या फिर सहयोगी शिक्षण विधि। My dear friends, समावेशी कक्षा में पढ़ाने के लिए सबसे अच्छी विधि जो मानी जाती है वह सहयोगी शिक्षण विधि है। ठीक है, शिक्षा के प्रबंधन का प्रत्यय दिया गया किसके द्वारा? आई के डेविस के द्वारा। किसके द्वारा? आई के डेविस के द्वारा। समावेशी विद्यालय में निर्देशन के उद्देश्य क्या होते हैं? क्या विद्यालय जीवन से परिचित करवाना होता है, विषय के चयन का उद्देश्य, संवेगात्मक और व्यक्तिगत आवश्यकता का उद्देश्य या फिर ये सभी। तो समावेशी विद्यालय में जो निर्देशन के उद्देश्य होते हैं वो ये सभी होते हैं। विद्यालय जीवन से परिचित करवाना भी होता है, विषय के चयन का उद्देश्य भी होता है, विषय को चूज करना, संवेगात्मक और व्यक्तिगत आवश्यकता का उद्देश्य भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, समावेशी शिक्षा के प्रवर्तक कौन थे? ई टाल्ट। कौन? ई टाल्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने, समावेशी विद्यालय में आपसी सहयोग स्थापित करने की प्रमुख विधियां कौन सी हैं? अभिभावक शिक्षक संघ की स्थापना, शिक्षकों का बालकों के घर जाना, विद्यालय के उत्सवों में अभिभावकों को निमंत्रित करना या फिर उपरोक्त सभी। My dear friends, question समझिए। समावेशी विद्यालय जो हैं उनमें आपसी सहयोग अगर स्थापित करना है तो उसमें आप क्या करेंगे? उसमें हमें अभिभावक शिक्षक संघ की स्थापना भी करनी चाहिए। शिक्षकों को बालकों के घर भी जाकर के उनकी जो है उनके बारे में जानना चाहिए कि बालक घर पे आके क्या करता है, क्या उसका रूटीन है, क्या दिनचर्या है। विद्यालय के जो उत्सव होते हैं उनमें अभिभावकों को निमंत्रित करना, उनको इनवाइट करना जरूरी होता है। तो यह सभी जो है आपसी सहयोग की स्थापना कर सकते हैं, ये विधियां हैं। समावेशी विद्यालय के विषय में महत्वपूर्ण कथन क्या है? क्या विद्यालय एक महान संस्था है या फिर विद्यालय घर और समाज को जोड़ने वाली कड़ी है? तो देखिए, जो विद्यालय है वह घर और समाज को जोड़ने वाली एक कड़ी का काम करता है। कौन? विद्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एनसीटीई की स्थापना कब हुई थी? एनसीटीई की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। समावेशी शिक्षा की व्यवस्था की जाती है सामान्य बालकों के लिए, विशिष्ट बालकों के लिए या फिर इन दोनों के लिए। तो जो समावेशी शिक्षा है उसकी व्यवस्था सामान्य और विशिष्ट दोनों तरह के बालकों के लिए की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने, शिक्षा का अर्थ होता है विकास की प्रक्रिया, अध्यापक प्रशिक्षण, अध्ययन विषय या फिर ये सभी। तो शिक्षा का अर्थ होता है विकास की प्रक्रिया भी होती है, अध्यापक प्रशिक्षण भी होता है और अध्ययन विषय भी होता है। तो ये सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिभाशाली बालक की बुद्धि लब्धि कितनी होती है? प्रतिभाशाली बालक की जो बुद्धि लब्धि है क्या वो नब्बे से सौ तक होती है या नब्बे से कम होती है या फिर एक सौ बीस से अधिक होती है? तो प्रतिभाशाली बालक की जो बुद्धि लब्धि है वह एक सौ बीस से अधिक होती है। शिक्षा के मुख्य आधार होते हैं दार्शनिक, सामाजिक, मनोवैज्ञानिक या फिर ये सभी। तो शिक्षा के मुख्य आधार हमारे यह सभी होते हैं, दार्शनिक भी होते हैं, सामाजिक भी होते हैं और मनोवैज्ञानिक भी होते हैं। ठीक है, बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। समावेशी शिक्षा का सिद्धांत है भेदभाव रहित शिक्षा या फिर प्रतिभाशाली बालकों हेतु शिक्षा। तो जो हमारी समावेशी शिक्षा है उसका सिद्धांत है भेदभाव रहित शिक्षा, जिसमें कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन बड़ा है, आंसर बड़े हैं, ध्यान से पढ़िए।
निम्न में से क्या समावेशी कक्षा में शिक्षक की भूमिका नहीं है? क्या शिक्षक की भूमिका नहीं है? बच्चे की आवश्यकता के अनुरूप बैठने की पर्याप्त व्यवस्था करनी चाहिए। बच्चों को, शिक्षक को निःशक्त बच्चों पर ध्यान नहीं देना चाहिए। शिक्षक को बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए। शिक्षक को सीखने में अक्षम को अतिरिक्त समय देना चाहिए। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है कि क्या समावेशी कक्षा में शिक्षक की भूमिका नहीं है, कौन सी भूमिका नहीं है, नहीं पूछ रहा है। तो देखिए बच्चे की आवश्यकता के अनुरूप बैठने की पर्याप्त व्यवस्था करनी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए। ये तो समावेशी कक्षा में शिक्षक की भूमिका है कि भाई वो बैठने की व्यवस्था करे, ठीक है। और फिर है शिक्षक को निःशक्त बच्चों पर ध्यान नहीं देना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि जो निःशक्त बच्चे हैं जो, तो उन पर वो ध्यान ना दे, ये बात ठीक नहीं है। शिक्षक को बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए, बिल्कुल प्रोत्साहित करना चाहिए। शिक्षक को सीखने में अक्षम को अतिरिक्त समय देना चाहिए। ऐसी चीज़ें जो बच्चों को सीखने में प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, वो जल्दी नहीं सीख पा रहे हैं, तो उसको वो अतिरिक्त समय दे, ये भी होना चाहिए। तो कौन सी भूमिका नहीं है? ये वाली, यानी कि बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे इसने नहीं पूछा है। जब नहीं पूछा है तो हम बी को टिक कर देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं बेहतरीन क्वेश्चन की तरफ। 21 नंबर क्वेश्चन है, कक्षा में छात्रों को प्रश्न पूछने के लिए हतोत्साहित करना चाहिए, प्रेरित करना चाहिए, रोक देना चाहिए या फिर अनुमति नहीं देनी चाहिए। My dear friends, कक्षा में छात्रों को प्रश्न पूछने के लिए हमें क्या करना चाहिए? हमें प्रेरित करना चाहिए। क्यों? ताकि वे शिक्षण जो, जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है उसमें जो है सक्रिय सहभागिता करते हुए अपने अधिगम अनुभव प्राप्त कर सकें और इसके साथ ही अपनी जिज्ञासा का भी समाधान कर पाएं। ठीक है। नेक्स्ट है, समावेशी विद्यालय नामक संस्था के विकास के लिए जिम्मेदार प्रमुख कारक कौन है? परिवार के आकार में परिवर्तन, परिवार की शैक्षिक असमर्थता, शिक्षण को सामाजिक दायित्व स्वीकार करना या फिर ये सभी। तो समावेशी विद्यालय नामक जो संस्था है उसके विकास के लिए जिम्मेदार कारक ये सभी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिक्रमित अनुदेशन का संप्रत्यय डैश के द्वारा दिया गया। किसके द्वारा दिया गया? ये हमारा अभिक्रमित अनुदेशन जो है बीएफ स्किनर के द्वारा दिया गया। किसके द्वारा? BF Skinner. Next question है हमारे सामने, देखिए, एक समावेशी कक्षा में डैश डैश पर जोर होना चाहिए। किस बात पर जोर होना चाहिए? सामाजिक पहचान के आधार पर छात्रों के अलगाव करने पर जोर होना चाहिए, या फिर हर बच्चे के सामर्थ्य को अधिकतम करने के लिए अवसर प्रदान करना चाहिए। डियर फ्रेंड्स, एक समावेशी कक्षा की बात करें तो उसमें हर बच्चे के सामर्थ्य को अधिकतम करने के लिए अवसर प्रदान करने पर जोर होना चाहिए, क्योंकि एक समावेशी कक्षा जो है वह व्यक्तिगत विभिन्नता को स्वीकार करती है। इसलिए एक समावेशी शिक्षक व्यक्तिगत विभिन्नता को स्वीकार करते हुए अधिगम परिस्थिति का निर्माण करता है जिसमें सभी विद्यार्थी अपनी योग्यता और क्षमता के अकॉर्डिंग अधिगम अनुभव प्राप्त करते हैं। ठीक है, तो second one is the right answer. और आज का लास्ट क्वेश्चन है, 25 क्वेश्चंस मैंने इसमें केवल लिखे थे क्योंकि अगर क्लास बहुत बड़ी हो जाती है, वीडियो लंबा हो जाता है तो अपलोडिंग में प्रॉब्लम आ रही है, हमारे यहाँ नेटवर्क इशू ज़्यादा है। इसलिए एक समावेशी कक्षा में एक शिक्षक को विशिष्ट शैक्षिक योजनाओं को सक्रिय रूप से तैयार करना चाहिए या फिर तैयार करने के लिए हतोत्साहित करना होना चाहिए। प्यारे दोस्तों, एक बात सुन लीजिए कि मैंने आपका जो फर्स्ट पेपर है उसके 100 क्वेश्चंस करवाए हैं, ठीक है, और जो सेकंड पेपर है उसके भी 25 शायद करवाए हैं, और ये आज आपका थर्ड है, इसके मैंने 25 करवाए हैं। तो इसके बाद कल जो वीडियो आएगा उसमें जो फोर्थ पेपर है उसके 25 करवाएंगे, और इसी प्रकार से मैं कंटिन्यू 25 25, अ, का जो कलेक्शन है वो मैं आपको देता रहूँगा। और Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, फटाफट Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि मैं पीडीएफ वहीं पर देने वाला हूँ। ठीक है, चलिए, तो यहाँ बात हो रही थी कि एक समावेशी शिक्ष-, कक्षा में एक शिक्षक को विशिष्ट शैक्षिक योजनाओं को सक्रिय रूप से तैयार करना चाहिए, ठीक है, ताकि सामान्य बच्चों के साथ साथ जो विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे भी अपनी क्षमता और योग्यता के अनुसार अधिगम अनुभव प्राप्त कर सकें। ठीक है, तो चलिए ठीक है my dear friends, okay, thank you. And तो अगर आपने अब, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि नेक्स्ट क्लास का नोटिफिकेशन आपको सब्सक्राइब करने के बाद ही मिल पाएगा अगर आप बेल आइकन प्रेस करते हैं तो। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहां से फेसबुक पर भी ज्वाइन हो सकते हैं। चलिए, थैंक यू।